महाराष्ट्र की राजधानी MUMBAI में एक बेटे ने प्रॉपर्टी के लालच में मां की बेसबॉल बल्ले से पीट-पीट कर हत्या कर दी। आरोप है कि हत्या की इस वारदात को अंजाम देने में घर में काम करने वाली नौकरानी ने भी आरोपी बेटे का साथ दिया। पुलिस ने बताया कि मां बेटे में प्रॉपर्टी को लेकर विवाद चल रहा था। दोनों कोर्ट में मुकदमा लड़ रहे थे, लेकिन कोर्ट से फैसला न होता देख बेटे ने मां की हत्या की साजिश रची। दरअसल मिली जानकारी के अनुसार ये घटना राजधानी MUMBAI के जुहू इलाके की है, जहां संपत्ति विवाद को लेकर 43 साल के बेटे सचिन कपूर ने नौकरानी की मदद से अपनी 74 साल की मां को बेसबॉल बैट के जरिए मौत के घाट उतार दिया। इस मामले में पुलिस अधिकारी ने बताया कि मां बेटे के बीच काफी दिनों से संपत्ति विवाद चल रहा था। संपत्ति विवाद को लेकर ये जो मामला है वो कोर्ट तक पहुंचा था। वहीं पुलिस अधिकारी ने बताया कि आरोपी बेटे ने अपनी नौकरानी की मदद से मां की हत्या कर दी, जिसके बाद शव को माथेरान हिल स्टेशन के पास ठिकाने लगा दिया। हालांकि अब पुलिस ने हत्या के आरोपी बेटे सचिन कपूर और उसकी नौकरानी को भी गिरफ्तार कर लिया है। इस मामले में पुलिस अधिकारी ने कहा कि बेरोजगार टीचर सचिन कपूर और उसकी मां कोर्ट में संपत्ति को लेकर मुकदमा लड़ रहे थे। हालांकि पुलिस अब इस मामले में दोनों आरोपियों से पूछताछ करने में जुट गई है। साथ ही पुलिस मामले में आगे की जांच पड़ताल कर रही है।